Friends, welcome back to my channel. तो आज की रेसिपी मैं लेके आई हूँ कढ़ी की और पकौड़ा। पकौड़ा ऐसा कि एकदम Soft, उसका ऐसा ट्रिक बताऊंगी जिससे कि एकदम Soft पकौड़ा बनेगा और मुंह में डालते ही घुल जाएगा। पकौड़ा क्या एकदम कभी-कभी इतना टाइट बनता है, कढ़ी में डाले रहो, कितनी देर भी उबालो, लेकिन वो पकौड़ा Soft नहीं होता है। तो मैं ऐसा ट्रिक बताऊंगी कि एकदम Soft पकौड़ा बनेगा और कढ़ी भी न ज़्यादा पतली होगी और न न ही ज़्यादा गाढ़ी कढ़ी होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने ले लिया है एक कप बेसन। बेसन का वन थर्ड पकौड़े के लिए मैंने ले लिया और ये डाल दिया अजवाइन, हल्दी पाउडर और थोड़ा थोड़ा पानी करके पकौड़े का थोड़े थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से फेंट लेना है। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, ज़्यादा पानी डालने से क्या लम्स बन जाएंगे, जिससे कि पकौड़ा अच्छा नहीं बनेगा। अब मैंने इसको ढक दिया है। ढक के इसे करीब बीस मिनट के लिए रख देना है। और अब जो बचा हुआ बेसन है वो ने वो मैंने मिक्सर ग्राइंडर में डाल दिया। और दही लिया है, खट्टी है अगर तो दो कप और कम खट्टी है तो तीन कप लेना है, उसी कप से जिससे हमने बेसन नापा था। और ये हल्दी पाउडर डाल देना है और इसको मिक्सर ग्राइंडर से ग्राइंड कर लेना है इस तरीके से। इस तरीके से हो जाएगा। अब ये बीस मिनट हो गया है। अब इसको हम फेंटेंगे। इसको करीब मैं बीस मिनट रख दिया था और उसके बाद पाँच मिनट इसको फेंटना है। अब मैंने ले लिया है कढ़ाई और मीडियम फ्लेम पे इसको तलना है। और तेल इतना डालना है जो कि पकौड़ा आधा ऊपर रहे, आधा तेल के अंदर रहे। देखिए इस तरीके से बबल टाइप के पड़ गए हैं ना, तो पकौड़े में ये पड़ना बहुत ज़रूरी है ताकि इसी में कढ़ी भरेगी और तभी Soft होगा पकौड़ा। और गोल्डन ब्राउन होने तक इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये हो गया हमारा पकौड़ा गोल्डन ब्राउन और इसको प्लेट में निकाल लेना है। अब कढ़ी बनाने के लिए मैंने एक पतीला लिया, उसको मीडियम फ्लेम पे ही रखना है गैस पे, और थोड़ा सा तेल डालना है एक चम्मच के करीब। और ये मैंने लहसुन और अदरक को कूट के लिया है और दो हरी मिर्च को बीच से ऐसे काट दिया है। इसको मैं गोल्डन ब्राउन होने तक इसको भी पकाना है।
ये इस तरीके से हो गया। अब इसमें मैं जो घोल बनाया था वो डाला है और इसमें जो कप से हमने दही का माप लिया था और बेसन का, उसी कप से पाँच कप के करीब पानी डालना है, पाँच या छः कप डालना है और इसे चलाते रहें जब तक कि उबाल ना आ जाए। उबाल ना आने के पहले अगर छोड़ देंगे तो दही क्या एकदम फट जाएगी, तो कढ़ी अच्छी नहीं बनेगी। और इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देना है। खट्टी है तो थोड़ा ज़्यादा डालना है, दही खट्टी है और दही कम खट्टी है तो कम नमक डालना है, जिस हिसाब से आप देख लो उसको। और उबाल आ गया है, इसमें डाल दिया मैंने जो पकौड़ा बनाया था उसको। और मीडियम फ्लेम पे इसको पाँच मिनट तक इसको पकाना है, ऐसे छोड़ देना है, पकेगा अपना। अभी मैं तड़के की तैयारी करती हूँ। मैंने लिया तेल और इसमें डाल दिया जीरा, ये साबुत धनिया और मेथी। ये पक जाए तो उसमें डालना है दो लाल मिर्च, बीच से मैंने तोड़ दिया है, और आठ से दस कड़ी पत्ता। और लास्ट में डालेंगे हींग और लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर इसलिए डालना है क्योंकि कलर अच्छा आता है इससे। और ये लगाया मैंने तड़का। इसको ढक के, तुरंत ढक के रख देना है और पाँच मिनट बाद इसको खोल के देखेंगे। देखिए इस तरीके से बन गई हमारी कढ़ी। देखिए कितना प्यारा कलर आया हुआ है और खुशबू भी इतनी अच्छी आ रही है कि टेस्ट तो अच्छा होगा ही। देखिए इस तरीके से बना है। पकौड़ा भी पूरा अच्छे से सोख लिया है कढ़ी को। देखिए अब इसको आप चावल से, रोटी से, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो कैसा लगा?